तो बैया हम लोग की सुबह हो चुकी है गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स और सब लोग गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग वह से आ गई महुसी बात रोगा है महुसी ब्रॉष कर रही है और किचन में गारा मैंने हराथ को क्लीन कर दिया था तो फ्रेंट्स सागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल सोना के आगम में तो चलिए ब्लॉग शुरू करते हैं और अभी भी मैं सो के उठी हूँ क्योंकि रात तो काफी लेट हुगया था सोते टाइम क्योंकि मैं दोसे का बैटर बनाने लगी थी तो फिल्हाल चलिए सुबह हो चुकी है और आज की ब्लागिंग स्ट्राइट करती ही मैंने तो में से ब्रश कर रही है मौसी निकले तो मैं भी ब्रश करूँ नहाँ उसके बाद में नाष्टा बनाने के टाइम आपनो से जिलती हूँ मेरा इस नधियान हो चुका है और अब मैं आ गई हुए किछन में तो मैं यहाँ ब्रेकफ़ास्ट में बना रही हूं सेंड़िच यहाँ मेरे मौसा जी भी नहाके आ चुके हैं चाय मैंने बना ली है और मौसा जी यहाँ बाते कर रहे हैं बड़ी मज़ेदार बाते करते हैं अगर आप सीरियस हो या आपका हूट सीरियस हो तो वो ऐसी मज़ेदार बाते करेंगे कि आप हसने लगेंगे तो फिलाल महौल को खुश्णुमा पनाया रखते हैं तो यहां मेरी सैंड्विच बन चुकी है और मैंने इसको दो हिस्सों में कट कर लिया है और अब मैं चान लूँगी चाय तो चलिए मौसा जी से पूछते हैं कि सैंड़िच कैसी बनी है कैसा बना है मौसा जी? बहुत अच्छा बना है बहुत अच्छा बना है तुमने खाया? हाँ खाया तैसा लगा? अच्छा लगा मैज ये देख रहा है ये ये देख रहा है कैसा लगा बाबू? तदे बहुत अच्छा पार्थ इधर देखो कैसा लगा? अच्छा लगा? अच्छा लगा? नाम नांगी अच्छा लगा? कुछ पुछ बुच्छा पूंचे हम को बना जानने में दिशना कि आपको फिल्टा मैं कानी ने बहूत अच्छा लगता है हमको दराहा की डिशस बनाना खाना और पीरा परीयार को घेलाना भड़ा अख्छा लगता है और मुझे इस सब बहुत इंटरेस्टा आता है मुखसे तार मार्का टेस्टी है दीप कम इसका पहिएंगे तेस्टी है मुखसा करने के बाद हम लोग जाएंगे मार्केट हाना मुखसी शॉपिंग करने मुखसा पी चलेंगे तो अभी शॉपिंग करने जाएंगे फिर आप लोगों से बिलेंगे हम लोग हो चुके हैं तयार और निकल नहीं है मार्केट के लिए तो मार्केट से क्या-क्या शॉपिंग करके लाते हो वह हम आपको दिखाएंगे घरा करता देखो कुर्ता सारी वाले में भालेना है कि का हम लेना है अब तुम देखाब कर दो दूए दिलास पिया लेखो घाले तो परण गरम हुझी तो फंटा जाए का फिल ले जाए तो फ्रैंट्स हम लोग मार्कट से घार आचिके हैं और क्या-क्याला है वो अभी मैं दिखाऊंगी आपको पहले हम लोग लंच कर ले तो लंच अभी बनाना है तो यहां मैं तयार करने लोगी हूं दोसे का मसाला यह तैयार हो चुका है और दूसरी गैस पर मैंने चाय चड़ा दी हम लोग शाम की चाय पिएंगे आप लोग दिलीजी आके पापड़ खाएंगे और चाय चाय देखी नहीं रही है तो चाय पानी हमारा हो चुका है और अब मैं आ गई हूं किचन में बनाने लगी हूं सांबर तो सांबर के लिए मैंने कूकर में लिया है एक चमच तेल उसमें ड़ाइब दूस्ट पाने प है राई एक चमच और सूखी लाल मिर्च का तड़का दिये है सारी सबजीयों को डाल दिये है और चार चमच सांबर मसाला भी मैंने घोल कर पानी में गोल कर डाला है और अच्छे से मिक्स कर देंगे स्वादा नुसार नमक अट करेंगे और जो तूर दाल पका कर रखी है तो जब यह सबजीया पक जाएंगे तो मैं तूर दाल एट कर दूंगी और खटे पन के लिए इमली का पल्प डाल दूंगे और सांबर बन कर तयार हो जाएगी और फ्रेंड्स लंच बन चुका है और अभी मैंने सचा कि आप लोगों को दिखा दूँ कि कि मार्केट्स में क्या लेते आई हूं तो ज्यादा कुछ नहीं कुस मौसी को अपने लिए साड़ी लेनी थी और खुड़ागों ठाने पिने वाला सामाल लेना था और जो मेरी मौसी की बेटी थी उसने चिकन का कुर्टा और प्लाज उमंग वाया था वो लिया है में लोगों में तो यह दे तो यह चकन का कुर्टा है देखो वहाँ पार्थ है क्या देखो थे चिकन का कुर्टा है और और उसके साथ यह कॉटन की प्लाजो है यह देखिए पूरे में कढाई है इसमें तो इसमें लाश्टिक फुलगी हुए है और नाला ही पड़ा हुआ है लाश्टिक अगर खराब हुजा तो इससे काम चल सकता है और यह मम्मी के लिए मैंने मेक्सी खरी दी है इसका मुझे उपर का डिजाइन थोड़ा खुर्ती टाइप से लगा तो मैंने ले लिया ममी के पास है लेकिन इस टाइप की नहीं थी ममी के पास तो यह मैंने ले ली है इसका जो डिजाइन मुझे बहुत पसंदाया और यह इधर एक पॉकेट भी है साइट में छोटी सी पॉकेट है मम्मी अपने मुबाइल अगरा रख सकती है तो यह देखा आने मुझे बहुत अच्छी लगी तो मैंने ले ली मम्मी के लिए मम्मी के एक्शली मैकसी तो फट पी गई थी तो और एक है वो फिटिंग करवाने के लिए है यह भी दोनों फिटिंग करवाने के लिए मैं दे दूंगी सब मम्मी के लिए और यह मुझे ने अपने लिए साड़ी खरीदी है करवाने के लिए साड़ी बहुत अच्छी है पता नहीं वीडियो में अच्छी दिखेगी या नहीं दिखेगी यह साड़ी बहुत हलकी शिफान में है और इसके उपर कढ़ाई है बहुत सुंदर्ट लग रही थी और मौसी को भी एक ही नजर में पसंदाई तो मौसी ने ले लिए लिए तो यही है बाकी सपने ऐसे ही ब्लाउच पे से आस्तीत पर कढ़ाई है तो इसारी हम लोगों ने ली एब कुछ खाने पीने वाला सामान लिया है जादा समय नहीं था क्योंकि अभी गर्ट्रया के काम भी करना था अभी लच भी नहीं हम लोगों ने किया है बाहरी जो कुछ थोड़ा भग खाया पिए वही हम लोग खाया पिये हैं और सांभर चट्नी और आलू कमसाला बना कर रदी हैं तो सिर्फ दोसा बनाना है तो मौसी कि आपको पहले दिखा देती हूं वरना पैकिंग हो जाएगी तो फिर दिखा नहीं पाऊंगी तो चलिए फ्रंट्स कैसे लेगी आपको साड़ी और मन्मी की मेच्षी कोमन करके बताईए क्या तो चलिए फ्रंट्स वर्टापट लंच सब करा देते हूं मैं भी कर लेती हूं क्योंकि भूम बहुत तेज लगी हुई है नाश्ते से तो पेट भरता नहीं जब तक खाना न खाओ तो चलिए बना लेते हूं मैं भी खा लेती हूं और मौसी के रास्ते के लिए भी कुछ बनाना है तो उनके लिए खस्ते वाली पूरी का आटा मैंने लगा कि रख दिया ह है और मौसी ने बोला ही रायता बना देना तो मैं रायता बना देंगी क्योंकि उनको रास्ते में थोड़ा सा वामिटिंग वाली प्रॉब्लम है तो चक्कर अगरा आते हैं तो इस वजह से ज़्यादा कुछ खाएंगी नहीं पूरिया में रख दूंकी पूरी सजी बनाकर रात के खाने के लिए तो अभी फिलाल दोसा और यह सांभरी खाया जाएगा तो चलिए फटा फटा पट काम कर लेते हैं वरना लेट हो जाएगा कि किनकी दस बजी की ट्रेंग है तो यहां मैं बनाने लगी पूरियां बाकी सब चीजे रेडी हो चुकी है बसरायता चौकना बाकी है तो यहां पूरिया निकाल ली है मैंने चटनी सांभर और दोसे का मसाला रेडी हो चुका है लौकी मैंने काट कर कूकर में उबलने के लिए रखती है यहां मौसी छेल र मैं आपन ऐसा हुआ है दो जुटल आपका्ड मुझना घर वाला है तो इस वजा से रहे नौ जुलली शब ने लिप्टा नहीं यह दुटति कर भी अलग सो इस देजा आप बबुछार है बाबाबा बाबा बबा इंके बाबा ना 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 तो यहां बेटर जो पर पीस कर रखा था उसमें अच्छे से खमीर उठ चुका है आप देख सकते हैं और इसको मैं अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी थोड़ा सा पानी डाल कर इसको पतला करूँगी क्योंकि बैटर अभी गाढ़ा है तो इसमें थोड़ा सा मैंने पानी एट कर दिया है आप एक चमश नमक एट करें और इसको अच्छे से मिक्स करके यह देखें दोसे की कंसिस्टेंसी तयार हो चुकी अब मैं आराम से दोसा फैला लूँगी तवे पर मासा जी अठेशा घृड़ा जोकि है और सामान मी सब रेटी हो चुका अब हमनों को निकलना है तो मैं अप लोकों से कुछ कहना चाहते है क्या कहना चाहते हूं मैरी यह जो बलाने के पिछे बहु अच्छी सूप कामना है है कि सब लोग अच्छे से देखें और मेरा बना सके, अब बनाएं, ताकि बहुत सारे लोग उस चीज को देखें, आप लोग भी सारे लोग सपोर्ट करिए, आपके वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, और मेहनत के साथ साथ टैम भी लगता है, तो यह सारी चीज़ें हैं, तो हमारी यही सुकाम नहीं हैं सबस मौसी, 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 माजी, तो चलिए, मैं अपने ब्लाग कर दूँगी, अभी जाओंगी, छोड़ने मौसी, अभी ट्रेन निकलने में एक घंटे का समय है, और टाइम कापी हो गया, तो हम और उच्वल निकल जाएंगे दोने लोग, तो मौसी और मौसी को ट्रेन में ब मौसी जी लोगों के साथ में, तो यहां मैं और उच्वल पहुंचे के मेट्रो स्टेशन घर वापस जाने के लिए, और फ्रेंट्स मैं अपने ब्लाग का भी यहीं एंड कर दूँगी, उमीद करती हूँ, आप सभी को ब्लाग पसंद आया होगा, अगर पसंद आया हो, तो